हेलो एब्रीवन कैसे हो आप सब आशा करती हो अच्छी होंगे तो मैंने आज एक ही साड़ी से निव स्टाइल साड़ी पहनना बताया है जिसे पहन कर आप बहुत ही सुन्दल लगोगी और बहुत ही अच्छा लगोगी और आप अकेली ही इसको पहन पाऊगी किसी की भी और देखने में भी बहुत सुन्दल लगती है यह साड़ी इस तरह से अगर आप साड़ी पहन के जा सकते हो और आराम से पहन सकते हो और कहीं से भी यह गिरेगा नहीं हिलेगा नहीं और बहुत ही सुन्दल लगेगा तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं तो यह दिखी मैं टो हुआ है तो मैं साड़ी को खुल लेती हूं और जो लास्ट वाला हिस्सा है अगे पिछे से ले जा कर एकदम सामने आकर टकर लेंगे और हम अब आचल लेंगे आचल को ऐसे ही हम पहले ने लेते हैं, बाद में हम प्लेट बनाएंगे और इसको घुमा कर कंधे में रख लेते हैं तो आचल थोड़ा सा में बढ़ा लेना पड़ेगा बिल्कुल नीचे तक लेना है छोटा बिल्कुल ने लेना है और अब मैं सामनी की प्लेट को बनाऊंगी सामने के प्लेटों को पहले हम थोड़ा छोटा छोटा बनाएंगे उसके बाद हम उसको खोल देंगे तो प्लेट बिल्कुल बड़ा हो जाता है हम यह देखिए बिल्कुल छोटा छोटा हम ले रहे हैं और यह थोड़ा सा जो हिस्सा हम सामने के तरफ है यह देखिए इसको सामने जाके टकट देंगे यह देखिए यहापर टकट देते हैं पिल लगा सकते हो आप अब मैं तक कर दिया है और अब मैं थोड़ा सा प्लेटों को सही करूंगी और अंदर के तरफ टकर देंगे आप लंबाई देख लेना अगर आप हिल पैंते हो थोड़ा सा बढ़ा रखना लंबाई में और अगर आप प्लेन चपल पैंते हो तो आप मिट्टी के बढ़ा बढ़ी रखें तो अब मैं आगे पीछे की हिस्ते को थोड़ा सा सेट कर लेती हूं यह देखे जो बचा हुआ कपड़ा है उसको यहां पर टकर लेंगे और अब हम प्लेट को बनाएंगे आचल के बिल्कुल छोटा-छोटा हम प्लेट बनाएंगे बॉडर के बराबर जाता चोड़ा और बार बार दिखाती हूं इसतरे से आपको प्लेट बनाना है बहुत ही आसाने बनाना यह देखिए ठोड़ा साम झाल लेते हैं और प्लेटे को सही कर लेते है और अब यहां पर पिन लगा देंगे तो बेजा दिया है अब फिर से आगे जाकर हम इसी तरह से चुटा- तो यहां पर भी पिल लगा लेते हैं, फिर से हम आगे जाएंगे और फिर से इसी तरह से हमें पिल लगा लेना है, तीसरा पिल लगाएंगे हम, यह देख सकते हो, तो हमने पिल लगा लिया यहां पर भी और अब मैं इसको गुमा कर कंदे पर रख लूँगी, अब मैं थोड़ा आचल छूटा लेते हैं पहले हमने बहुत बड़ा लिया था अब हम थोड़ा से छूटा करेंगे यह देखिए इतना ही हमें लेना है कमर से थोड़ा नीचे और अब हम सामने के थोड़ा सेट करेंगे और यहां पर एक पिन लगा लेंगे देखिए यहां पर हमने एक पिन लगा लिया है प्लेटो को सही करकर भीर और थोड़ा से आगे सही करेंगे तो अब हम पिलेटों में एक दो लगा लेते हैं ताकि यह सिक्यूर हो जाए यह देखिए कितना आसान है बनाना प्लेट टाइम भी नहीं लगा और अच्छे से लिए और थोड़ा से आगे भी से लिए अब मैं दिखाते हूं आपको किस तरह से डिजाइन बनाना है तो यह देखिए आचल का एक कोना हमने लिया है और बिलकुल नाभी के बीच में हमें इस तरह से लगाना है और यहां पर एक हम पिन लगा देंगे थोड़ा सा सेट कर लेंगे कि यहां पर पिन लगांगे यहां पर भी हम लगा लिया है और यह बोडर karm in इसको थोड़ा सर खेच कर हम पिछे तक कर देंगे आप इसमें पिन लगा जरूर लेना नहीं तो यह खिसक सकता है तो मैंने इस तरह से टक कर लिया है अब दूसरे आचल को लेंगे और यह वाला देखिए यह जो कौना है हम कौने में नहीं लगाएंगे थोड़ा सा नीचे छोड़ कर पिन लगाएंगे यहाँ यह देखिए मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया है विल्कुल कौने से पिन लगाया है और विल्कुल नाभी के सेंटर में आपको पिन लगा लेना है तो पिन लगा लिया है मैंने और अब हम बॉर्डर को सेट करेंगे इस बॉर्डर को हम खेच कर पीछे पिन लगा लेंगे रहे हाँ मुद्ध कर लेंगे हैं कि इज़ कि अ Gσ कड़े में है कितना सुन्दर लुकाया आप देख सकते हो ऐक साधे से कितना चुन्दर हम साधी पहन सकते हैं ऐघे देख सकते या अब अब पूर साधी को सैट करेंगे उच्चे से और When I में ने पिन लगा लिया था दिखाना भूल चुके थी आप गंदे में वी पिन लगा लीजिएगा आज अब निए अच्छे सेट कर लिया सभी को और यहां पर पिन लगा लेते हैं ताकि यह बिल्कुल न खिशके अच्छे से पिन लगा लेंगे अच्छे सेट कर लेंगे तो यह देख सकते हो मेरा लुक फाइनल लुक कितना प्यारा लग रहा है कितना सुनना लग रहा है आप पार्टी शादी की ही पिर भी पहन के जा सकते हो सभी आपको देखेंगे तो सभी देखते ही रह जाएंगे अगर आप इस तरह से सारी पहन आप लोगों कैसा लगा कमेट में जुरूर बताए और पसंद आए लाइक करें शेर करें और अच्छा लगी तो सस्क्राइब भी कर लें तो चलिए मिलते हैं आम नहीं वीडियो की संग तब तक के लिए बाइबाई